Hello everyone, welcome to Quant Study. तो जैसा आप जानते हैं, क्लास फोर recruitment के लिए हमने ये वीडियोस स्टार्ट की है। इस एग्ज़ाम का पैटर्न कुछ इस तरह से रहेगा। जो आपका हंड्रेड मार्क्स का एग्ज़ाम है, ये आपको टू आवर्स मिलेंगे करने के लिए, which is more than enough. अगर आप हमारी ये वीडियोस रेगुलरली देखेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, तो ज़रूर ये एग्ज़ाम आप टू आवर्स भी क्या, आप इसको उससे भी कम time में और एक्यूरेसी के साथ पूरा अटेम्प्ट कर पाओगे। तो इन हंड्रेड में से ट्वेंटी मार्क्स हैं वो आपके मैथ्स के हैं, ट्वेंटी मार्क्स की इंग्लिश और फोर्टी मार्क्स की जनरल अवेयरनेस है। ये सारे लेक्चर्स आपको हमारे चैनल पे मिल जाएंगे। साथ ही ट्वेंटी मार्क्स की रीजनिंग है, इसका ये सिलेबस आप देख सकते हैं। इसमें एनोलॉजीज़ हैं, रिलेशनशिप कॉन्सेप्ट्स जिसको ब्लड रिलेशन भी बोलते हो, फिगर ऑड वन आउट, काफ़ी ईजी से टॉपिक्स हैं और बहुत बेसिक ही आपको एग्जाम में आएगा। साथ ही डायरेक्शन सेंस, ठीक है, फिर फिगर सीरीज कंप्लीशन है, Venn diagrams, number series, coding decoding. तो ये बहुत ही बेसिक से टॉपिक्स आपके रीजनिंग में आएंगे। तो आज की वीडियो में ये वेन डायग्राम टॉपिक मैं आपको स्टार्ट करवाने वाली हूँ and at the end of the video मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूंगी जिसका आपने आंसर देना है। So do watch the complete video. Start करने से पहले मैं बता दूं, हमारा जो quant study चैनल है इसकी प्लेलिस्ट टैब में अगर आप जाएंगे, यहाँ पे J K S S B class four mathematics, general awareness, इस तरह से आपको प्लेलिस्ट बनी हुई मिल जाएंगी। तो आप यहाँ से इनको एक्सेस कर सकते हो। So let's start. सबसे पहले एक डेफिनेशन देखते हैं और फिर इसको कुछ एग्जाम्पल्स की हेल्प से समझेंगे। सो वेन डायग्राम क्या होती है? अ डायग्राम रिप्रेजेंटिंग मैथमेटिकल और लॉजिकल सेट्स पिक्टोरिकली। मतलब ये जो मैथमेटिकल और लॉजिकल सेट है, इसका कुछ इतना डिफिकल्ट मीनिंग नहीं है, सिंपल मीनिंग है कि ये क्या होता है, ग्रुप। ये होगा एक ग्रुप ऑफ एलिमेंट्स जिनके कुछ कॉमन करेक्टरिस्टिक्स होंगी, ठीक है ठीक है कॉमन करेक्टरिस्टिक्स होंगी, एक ग्रुप ऑफ एलिमेंट्स को रिप्रेजेंट करेंगे पिक्टोरिकली, यानी कि एक डायग्राम बना के। और कैसे होगा वो, सर्कल्स की हेल्प से। सो फॉर एग्जाम्पल हम देखते हैं एक ग्रुप है जो रिप्रेजेंट कर रहा है सारे एनिमल्स को। So there is another group जिसको एक सर्कल से रिप्रेजेंट किया है, उसमें आपके सारे प्लांट्स हैं। अब एनिमल्स और प्लांट्स में एज सच कुछ कॉमन नहीं है, तो ये दोनों सर्कल्स बिल्कुल अलग अलग बने आपके। ये जो सर्कल्स होंगे ये कहाँ पे होंगे, with in an enclosing rectangle या यूनिवर्सल सेट। यूनिवर्सल सेट क्या हो गया, मैं आपको एग्जांपल से समझाती हूँ। ये आपका एक रेक्टेंगल से हमने यूनिवर्सल सेट बनाया। ये यूनिवर्सल सेट क्या है, सारे के सारे जो लिविंग थिंग्स हैं उसका यूनिवर्सल सेट है। ये किसी भी चीज़ का हो सकता है, मैंने एग्जाम्पल में लिविंग थिंग्स ली है। सो, अगर ये यूनिवर्सल सेट आपका लिविंग थिंग्स का है, यहाँ पे आपके प्लांट्स आ गए, ठीक है, एनिमल्स है, ह्यूमंस है, ये सारे सर्कल्स आपको अलग अलग ग्रुप्स जो है रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ तक तो हमने इसकी डेफिनेशन को समझ लिया।
तो इसके आगे लिखा है common elements of the sets यानी कि groups being represented by intersections of the circle. Intersection क्या होगी? अगर एक सर्कल ऐसा है और सेकंड सर्कल उसको इंटरसेक्ट कर रहा है, ठीक है, मतलब इनका कुछ ये कॉमन रीजन गिवन है। जो कॉमन एलिमेंट्स होंगे दोनों ग्रुप्स के वो यहाँ पे लाई करेंगे। तो इसको अंडरस्टैंड करेंगे। मैं आगे कुछ एग्जाम्पल्स करवाऊंगी आपको, उन एग्जाम्पल्स के थ्रू ये सब समझ में आ जाएगा। So let's see. सबसे पहले हमने बना लिया एक यूनिवर्सल सेट जिसमें सारे प्रोफेशनल्स हैं, ठीक है, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, लॉयर्स। लेकिन डॉक्टर्स में और लॉयर्स में, या लॉयर्स इंजीनियर्स में, या फिर इंजीनियर्स और डॉक्टर्स में कोई भी ऐसा एलिमेंट या कोई भी ऐसा पर्सन नहीं होगा जो दोनों ही ग्रुप्स को बिलोंग करता हो। तो इसलिए ये जो सर्कल्स हैं हमारे डॉक्टर का, लॉयर्स का, इंजीनियर्स का, ये सेपरेटली बने हैं, ये ओवरलैप नहीं कर रहे। अगर इनमें कोई कॉमन एलिमेंट होता तो ये ओवरलैपिंग सर्कल्स बनते। उसी तरह से आप देखो, ये यूनिवर्सल सेट हमारा अगर लिविंग थिंग्स का था तो अगर ह्यूमंस हमारे इस ब्लू सर्कल से रिप्रेजेंट हो रहे हैं और कैट इस रेड सर्कल से, ह्यूमंस और कैट्स में कुछ कॉमन एलिमेंट नहीं है, कोई भी ऐसा नहीं होगा जो ह्यूमन भी है और कैट भी। तो इसीलिए ये सर्कल्स अलग बने। लेकिन जो भी ब्लैक सर्कल से आप देख रहे हो ये मेल्स को रिप्रेजेंट किया है, ह्यूमंस वाले सर्कल के अंदर ही आएंगे, ये उसी का एक सबसेट है, उसी का एक हिस्सा है। उसी तरह से यहाँ पे एक आप सर्कल बना लो तो ये रिप्रेजेंट क्या कर देगा आपका फीमेल्स, ठीक है। तो इस तरह से कुछ आपकी VENN DIAGRAM बनेगी। सो let's see. अब ये एग्जाम्पल बहुत ही इजी टू अंडरस्टैंड है, बहुत ही बेसिक है, तो इसको देखते हैं। जो ब्लू कलर का सर्कल मैंने आउटर सर्कल बनाया है जो कि फूड्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, सारे फूड्स को, जिसमें फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, फास्ट फूड कुछ भी आ सकता है। तो उसमें से मैंने फूड के दो सबसेट लिए, दो सब ग्रुप्स लिए। एक बड़ा ग्रुप है ब्लू जो कि फूड्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, जो रेड कलर का ग्रुप है जो रेड सर्कल से बना है वो सारे फ्रूट्स का ग्रुप है। उसी तरह से जो ग्रीन कलर का मैंने सर्कल बनाया है वो वेजिटेबल्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। फ्रूट्स और वेजिटेबल्स में भी कुछ कॉमन नहीं है, तो ये दोनों सर्कल्स डिफरेंट बने। लेकिन फ्रूट्स और वेजिटेबल्स इंडिविजुअली फूड्स जो बड़ा सर्कल है ब्लू उसका हिस्सा है, इसीलिए इस बड़े सर्कल के अंदर मैंने ये फ्रूट्स और वेजिटेबल्स को रिप्रेजेंट किया है, क्योंकि ऐसा कोई फ्रूट नहीं होगा यहाँ पर जो फूड का हिस्सा नहीं है। सो ऐसा नहीं बनेगा ना, सारे के सारे फ्रूट्स जो हैं वो फूड वाले सर्कल के अंदर ही बनेंगे। इसी फूड्स वाली एग्जांपल से ही एक और आपको मैं एक्सप्लेन करती हूँ Venn diagram. So this is a bigger circle जो सारे फूड्स को रिप्रेजेंट कर रहा है।
और सारे जो फ्रूट हैं वो भी उसी का हिस्सा होंगे, जैसा हमने लास्ट एग्जाम्पल में देखा। और जो सारे एप्पल्स का ग्रुप है वो भी तो फ्रूट्स के अंदर ही आएगा। कोई ऐसा एप्पल तो नहीं है ना हमारे पास जो फ्रूट नहीं है। सो, वो फ्रूट वाले सर्कल के अंदर ही एक सबसेट बनेगा। सो, ये आपकी VENN diagram बन गई, जिसमें एक बिगर सर्कल है जो पूरे जो सारे के सारे फूड्स को रिप्रेजेंट करता है, और जो फ्रूट्स हैं वो इस फूड वाले ग्रुप का एक हिस्सा है, और एप्पल्स जो हैं वो फ्रूट्स वाले ग्रुप का एक हिस्सा है। सो, ये आपकी VENN diagram. अगर आपको मैं बोलूँ आप एक VENN diagram बनाओ जिसमें फूड्स, वेजिटेबल्स और कैरेट इसका बनाना है, इसका कैसे बनेगी VENN diagram? तो उसकी VENN diagram भी कुछ ऐसी बनेगी कि एक आउटर सर्कल होगा जो फूड रिप्रेजेंट करेगा, एक इनर सर्कल जो वेजिटेबल्स, और एक उसके अंदर सर्कल जो रिप्रेजेंट करेगा कैरेट्स को। सो नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। अगर आपने कभी भी VENN diagrams नहीं देखे हैं या आपको नहीं पता है तो भी आप इन एग्जाम्पल्स के थ्रू ईजीली समझ सकते हैं। मैं आपको एडवाइस करूंगी कि आप अपनी नोटबुक लें, उस पर ये सारी VENN diagrams खुद से ड्रॉ कीजिए, एग्जाम्पल्स लिखिए। ऐसा करने से आपको ये VENN diagrams अच्छे से क्लियर होंगी। तो अब इस एग्जाम्पल में देखते हैं, जो बिगर सर्कल था ये ब्लू वाला, ये रिप्रेजेंट कर रहा है मेल्स को। एक सर्कल है जो फादर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, एक सर्कल है जो ब्रदर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो अगर मैं बोलूँ वो कौन से मेल्स हैं जो कि ब्रदर्स हैं बट वो फादर्स नहीं है, तो जो ये वाला पोर्शन होगा ना ब्रदर्स का, ये आएगा इसमें। उसी तरह से वो वाले मेल्स बताओ जो कि फादर्स हैं बट ब्रदर्स नहीं हैं, तो उसके लिए आपको ये वाला पोर्शन लेना है। इनके बीच का जो कॉमन पोर्शन है वो नहीं आएगा। जो कॉमन पोर्शन है वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये कॉमन पोर्शन रिप्रेजेंट कर रहा है वो वाले मेल्स। मेल्स इसलिए क्योंकि ये एक बड़े मेल्स वाले सर्कल के अंदर ही डायग्राम बनी है। वो वाले मेल्स जो कि फादर्स भी हैं और ब्रदर्स भी, यानी वो दोनों ही ग्रुप्स को बिलोंग करते हैं। अगर कोई यहाँ पर है तो ये मेल जो होगा वो फादर वाले ग्रुप में भी बिलोंग करेगा और ब्रदर वाले ग्रुप में भी बिलोंग करेगा, और मेल्स में तो वो ऑलरेडी था। तो यहाँ पर जो भी एलिमेंट होगा वो कौन होगा, एक ऐसा मेल जो कि फादर भी है और ब्रदर भी। तो अब ये एग्जाम्पल समझने की कोशिश करते हैं। इस VENN diagram में क्या बताया गया है, तीन ग्रुप्स हैं हमारे पास। लॉजिकल सेट्स जो हैं हमारे पास कितने हैं, तीन। एक सेट हमारा है पेट्स, एक हमारा है dogs and one is cats. ठीक है, सो देखते हैं। सबसे पहले जो हमारा ये फर्स्ट सर्कल है, ये पूरा ये रिप्रेजेंट कर रहा है सारे के सारे डॉग्स, और ये वाला सर्कल बता रहा है सारी की सारी कैट्स, और सेंटर वाला जो सर्कल है वो सारे पेट एनिमल्स जो है उनका ग्रुप है। लेकिन पेट एनिमल के ग्रुप में जब ये कैट के साथ इंटरसेक्ट करता है तो जो कॉमन एरिया होगा यहाँ कौन आएगी? ऐसी कैट्स जो कि कैट वाले ग्रुप में भी है, पेट वाले ग्रुप में भी है, वो आपकी पेट कैट्स हो गई, यानी cats that are also pets. ठीक है, किसी भी तरह से बोल लो, मतलब तो वही रहेगा। उसी तरह से ये जो डॉग्स वाला ग्रुप है, इसका जो पोर्शन पेट्स के साथ कॉमन आ रहा है, यहाँ पे कोई डॉग होगा अगर, वो पेट्स वाले ग्रुप में भी बिलोंग कर रहा है, यानी dogs that are also pets, यानी ये आपके इस पोर्शन में सारे के सारे पेट डॉग्स होंगे। इसको एक बार फिर समझते हैं। जो ये आपका कॉमन पोर्शन है ये आपका आ जाएगा पेट कैट्स का, और जो ये वाला कॉमन पोर्शन है ये आपका आ जाएगा पेट डॉग्स का। उसी तरह से पेट्स वाले ग्रुप में ये जो सेंटर वाला पोर्शन है जो कॉमन नहीं आ रहा, यहाँ पर वो वाले पेट्स आएंगे जो डॉग्स या कैट्स नहीं है। अब उसी तरह देखते हैं जो ये वाला पोर्शन है ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है। ये पोर्शन रिप्रेजेंट कर रहा है वो वाले डॉग्स जो कि पेट्स नहीं है। उसी तरह से कैट्स वाले ग्रुप में जो ये पोर्शन है जो पेट्स के साथ कॉमन नहीं था, ये पेट्स वाला ग्रुप था ना, इसके साथ जो कॉमन नहीं था वो वाला जो पोर्शन है वो क्या होगा, वो वाली कैट्स जो कि पेट्स नहीं है। सो I hope यहाँ से आपको थोड़ी क्लैरिटी मिल रही है। इस डायग्राम को एक बार खुद नोटबुक पे बनाइए और इसको समझिए आराम से। तो अभी तक मैंने आपको कुछ डिफरेंट टाइप की वेन डायग्राम्स की एग्जांपल्स दी, और भी तरह से वेन डायग्राम्स बन सकती हैं और भी इसकी काफ़ी एग्जांपल्स हैं। कुछ एग्जांपल्स हमारे क्वेश्चंस में कवर हो जाएंगी, बाकी एग्जांपल्स मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगी। सो, इस पे जो क्वेश्चंस है, अगर एम सी क्यू, अगर आपका ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम है तो आपको वेन डायग्राम ड्रॉ करने के लिए नहीं बोलेंगे, वहाँ पे वेन डायग्राम दे दी जाएगी एंड आपसे पूछेंगे कि वेन डायग्राम गिवन ऑप्शंस में से कौन सी वाली वेन डायग्राम सही है। तो आज हम इसी टाइप के क्वेश्चंस देखेंगे। So the first question is, which of the following diagrams best depicts the relationship among tie, shirt and shoe. और हमें चार ऑप्शंस गिवन होंगे ए बी सी डी, जिसमें चार अलग अलग वेन डायग्राम्स बनी है। तो हमें बताना है इन चारों में से कौन सी वेन डायग्राम जो है इन तीनों के रिलेशनशिप को ठीक से डिपिक्ट करती है। तो इस क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट करना है, पहले हमें खुद देखना है कि इसकी अगर वेन डायग्राम होगी तो वो कैसी बनेगी। So let's see.
अगर आप देखो टाई, शर्ट और शू, अगर ये आपका ग्रुप बन गया टाइज का, ये आपका ग्रुप बन गया शर्ट्स का, और ये आपका ग्रुप बन गया शूज़ का। क्या इन तीनों में कुछ कॉमन हो सकता है? क्या कोई भी टाई के ग्रुप में ऐसा एलिमेंट है जो शर्ट के ग्रुप में भी फिट हो या शू के ग्रुप में भी फिट हो? ऐसा कोई एलिमेंट नहीं है। तो इसकी जो VENN DIAGRAM है वो कुछ ऐसी बनेगी, ये आपका टाई का ग्रुप, ये आपकी शर्ट्स का और ये आपके शूज़ का। सो let's see option में ऐसा कहाँ पर गिवन था। तो जैसा हमने डायग्राम बना के भी चेक कर लिया, ये जो फर्स्ट हमारी डायग्राम है ये सही हो जाएगी। ये आपकी टाइज का ग्रुप, ये आपके शर्ट्स का और ये आपके शूज़ का ग्रुप। तो इसका आंसर होगा आपका option A. Let's see question number two. यहाँ पे हमें पूछा है बुक, डिक्शनरी और प्रिंटर, इनका बेस्ट रिलेशनशिप कैसे। ऑप्शंस मैंने अभी स्क्रीन पे नहीं रखी क्योंकि सबसे पहले हम खुद ही बना के देखेंगे कि इसकी VENN DIAGRAM कैसे बनेगी। सो let's see, ये आपका ग्रुप बन गया सारी की सारी बुक्स का और ये आपका ग्रुप बन गया सारे के सारे प्रिंटर्स का। बुक और प्रिंटर जो है उसमें तो कुछ कॉमन नहीं है ना, सो, इन दोनों में तो कुछ कॉमन नहीं है। बट डिक्शनरी, डिक्शनरी क्या है? Dictionary is a type of book only, यानी जो सारी की सारी डिक्शनरी है वो बुक का पार्ट होगा। डिक्शनरीज का जो ग्रुप है it will be a part of the group जो बुक्स का ग्रुप है। कोई ऐसी डिक्शनरी तो नहीं है ना जो बुक्स का पार्ट नहीं हो, क्योंकि dictionary is a part of book, तो ये चीज़ तो नहीं होगी। सो let's see options में ऐसा कहाँ है, बी ऑप्शन है, ठीक है। ये आपका आउटर सर्कल हो जाएगा बुक्स का, इनर सर्कल होगा डिक्शनरीज, और ये जो सेपरेट बना है ये आपका प्रिंटर्स। तो कुछ इस तरह से आप ये क्वेश्चंस आंसर कर सकते हैं। Let's see another question. इस क्वेश्चन में हमें पोटैटो, फूड और वेजिटेबल, इसी तरह की एग्जाम्पल मैंने आपको पहले भी बताई थी कुछ, जिसमें फूड, वेजिटेबल और कैरेट ली थी। सो ये काफ़ी सिमिलर है, बस कैरेट की जगह पोटैटो कर दिया। इसको भी बना के देखते हैं। ये आपका एक मेन सर्कल बनेगा जो होगा फूड्स का, ये सारे फूड्स को रिप्रेजेंट करेगा। फूड के अंदर ही वेजिटेबल्स आती हैं, कोई ऐसी वेजिटेबल नहीं होगी ना जो फूड नहीं है, तो obviously vegetable is a subset of food. उसी तरह से पोटैटो भी सॉरी पोटैटो भी वेजिटेबल है, तो यहाँ पे वेजिटेबल के अंदर एक इनर सर्कल बनेगा जो कि होगा पोटैटो। सो let's see इसका आंसर क्या होगा।
तो जैसी हमने डायग्राम बनाई है उसके अकॉर्डिंग ए ऑप्शन होगा इसका आंसर। सबसे बाहर वाला सर्कल हमारा फूड को रिप्रेजेंट करेगा, उसके अंदर वाला वेजिटेबल्स को, और सबसे इनर सर्कल जो है वो पोटैटोज़ को रिप्रेजेंट करेगा। तो आंसर हो जाएगा option A. So let's see question number four. इसमें भी आप पहले खुद से बना के ट्राई कीजिए कि टेबल, चेयर और फर्नीचर, इसकी जो वेन डायग्राम है कैसे बनेगी। पहले हम ट्राई करेंगे और फिर ऑप्शंस में से चूज करेंगे। तो अगर आप देखो तो टेबल भी फर्नीचर की ही टाइप है या फर्नीचर का ही एक पार्ट है, चेयर भी फर्नीचर का ही एक पार्ट है। तो ये किस तरह बनेगी? एक आउटर सर्कल होगा जो हमारा फर्नीचर रिप्रेजेंट करेगा, उसके अंदर एक ग्रुप होगा जो होगा टेबल्स का, और उसी के अंदर एक ग्रुप होगा जो होगा चेयर्स का। टेबल्स और चेयर्स में कुछ कॉमन नहीं है, अगर कॉमन होता तो वो इस तरह से बनती ना डायग्राम, बट नहीं है, तो ये हमारी डायग्राम जो है नहीं बनेगी। हमारी ये वाली डायग्राम जो है वो ऑप्शन नंबर सी वाली सही हो जाएगी। सो I hope आपको अब वेन डायग्राम्स थोड़ा समझ आ रहा होगा कैसे बनाएंगे और क्वेश्चंस किस तरह से आते हैं एग्जाम में। सो, अब ये क्वेश्चन देखो जिसमें आपको हॉकी, क्रिकेट और गेम्स इन तीनों का रिलेशनशिप बताना है। Option A, B, C, D, इन चारों में से ये कौन सी वेन डायग्राम है जो इन तीनों के रिलेशनशिप को रिप्रेजेंट करती है। ये आपका try it yourself question है जिसका आंसर आप मेरे को कमेंट्स में बताओगे, ठीक है। सो I hope आपको वेन डायग्राम्स थोड़ी समझ आई होंगी। आप एग्जाम्पल्स इसकी खुद से भी सोच के बनाने की कोशिश कर सकते हो, जिससे आप बहुत कंफर्टेबल हो जाओगे वेन डायग्राम्स के साथ और ये क्वेश्चंस आप एग्जाम में बिल्कुल सही और इजीली सॉल्व कर लोगे। सो नेक्स्ट लेक्चर में मैं वेन डायग्राम्स के ही और क्वेश्चंस लेके आऊँगी, तो आप ज़रूर देखिए और प्रैक्टिस करते रहिए। और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक ज़रूर कीजिए और साथ ही अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए, सो that हमारी जो वीडियोस हम डालते हैं एग्ज़ाम अपडेट्स और प्रिपरेशन के लिए आपकी कोई वीडियो मिस ना हो। So that's all from my side, thank you so much.